दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके YouTube चैनल पे। इस वीडियो के अंदर आज आपसे बात करूंगा आज के दिन के चौथे टी टेन मैच के बारे में, जो खेला जाएगा FAR vs MAL के बीच में। तो दोस्तों, मैच जो है काफ़ी शानदार है इन्वेस्टमेंट पर्पज से। ये जो मैच है इस सीजन का फोर्टीन्थ मैच होने वाला है। एक तरफ यहाँ पे अगर आपसे बात करता हूँ FAR टीम के बारे में, तो इस टीम ने इस सीजन के अंदर तीन मैच खेले हैं, जहां पे तीनों के तीनों मैच ये हार गई है। वहीं दूसरी तरफ बात करता हूं MAL टीम के बारे में, तो इस टीम ने भी इस सीजन के अंदर तीन मैच खेले हैं, जहां पे तीनों के तीनों मैच ही हार गई है। दोनों ही टीमों की इस सीजन की जो शुरुआत है वो लॉस के साथ हुई है और इस सीजन ये अपना विनिंग का खाता नहीं खोल पाई है। लेकिन जब मैं दोनों ही टीमों के इस सीजन के रिकॉर्ड लिख रहा था ना, तो मेरे सामने एक चीज क्लियर हो गई थी कि यहाँ पे जो FAR की टीम है ना, वो थोड़ी सी बेहतर टीम है एज कंपेयर टू MAL। तो हम जो यहाँ पे टीम का कॉम्बिनेशन बनाएंगे वो यहाँ पे छः पाँच का बनाएंगे और हम जो यहाँ पे टीम बनाएंगे वो FAR के फेवर में बनाएंगे। इसी के साथ साथ वीडियो के अंदर मैं आपको दोनों ही टीमों के हर एक प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर बताऊंगा, साथ ही साथ उन बॉलर्स के बारे में बताऊंगा जो कि इस मैच में आपको कंफर्म अपने स्पेल के दो ओवर डालते हुए दिख जाएंगे। तो अगर आप लोग एक बेहतरीन स्मॉल लीग की टीम को क्रिएट करना चाहते हो ना, तो वीडियो को आप लोग शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, उससे पहले आप लोगों से एक मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप में से मेरे काफ़ी सारे भाई ऐसे होंगे जो इस चैनल की वीडियो को पहली बार वॉच कर रहे होंगे, तो यार आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और सब्सक्राइब करते टाइम इस घंटी वाले आइकन को आप लोग जरूर दबा दीजिएगा। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक करके ना मेरा मोटिवेशन आप लोग जरूर बढ़ाइएगा। और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट काम आपको क्या करना है, आप लोगों को टेलीग्राम से जुड़ जाना है। क्यों आप लोगों को टेलीग्राम से जुड़ना है? देखो, इस मैच की जो भी टॉस रिपोर्ट होगी, जो भी प्लेइंग इलेवन होगी, या फिर जिस टीम से मैं खुद खेलूंगा, वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। कैसे आप लोग जुड़ोगे, आपको क्या करना है, इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन खोलना है। डिस्क्रिप्शन में जो सबसे ऊपर के आपको दो लिंक देखने को मिलेंगे ना, इन्हीं लिंक पे क्लिक करके आपको जुड़ना है। याद रखना, सर्च करके मत जाना। अगर आप लोग सर्च करके जाओगे तो आप किसी गलत चैनल पे ज्वाइन हो जाओगे। तो डिस्क्रिप्शन में जो ऊपर के ये दो लिंक मैंने दिए हुए ना, इनमें से किसी पे भी क्लिक करके आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो सकते हो और हमारी फैमिली का हिस्सा बन सकते हो। दोस्तों, यहाँ से हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं, तो यहाँ से आप लोग वीडियो का एक भी पार्ट स्किप मत करिएगा। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन के बारे में, जहां पे आपको चार इंपॉर्टेंट खिलाड़ी देखने को मिलेंगे। सबसे पहले हैं जेम्स परहेड, जो कि इस सीजन तीन मैच खेले हैं, लेकिन इनको बैटिंग करने का मौका नहीं मिला है और बैटिंग भी करने आएंगे तो बहुत नीचे करने आएंगे, तो इनको अपनी स्मॉल लीग की टीम में लेने की जरूरत नहीं है। उसके बाद उमर फारूक हैं, टीम के लिए विकेट कीपिंग के साथ ओपनिंग कर रहे हैं। तीन मैच इस सीजन के अंदर फारूक ने खेले हैं, जहां पे इन्होंने मात्र बारह रन बना रखे हैं। ठीक ठाक से प्लेयर हैं, ग्रैंड लीग में ले सकते हैं। पहले का रिकॉर्ड उमर फारूक का इतना अच्छा आपको देखने को नहीं मिलेगा। जयेश पोपट भी बहुत नीचे बैटिंग करने आते हैं, दो मैच में मात्र इनके नाम आपको छह रन देखने को मिल जाएंगे। और पहले का भी अगर मैं आपको रिकॉर्ड बताऊं ना, तो बहुत खराब आपको देखने को मिलेगा। अराउंड ईसीएस के अंदर पंद्रह मैच इन्होंने खेले हैं, जहां पे मात्र सैंतीस रन बना रखे हैं। और ईसीएन के अंदर चौदह मैच में मात्र 77 रन बना रखे हैं। तो जयेश पोपट को सिर्फ ग्रैंड लीग में ट्राई करना और ग्रैंड लीग की भी सिर्फ एक टीम में ट्राई करना, बाकी ट्राई करने की जरूरत नहीं है। आशा ट्राइब को पिक करके चलेंगे, एज अ ऑलराउंडर खेल रहे हैं, ओपनिंग के साथ आपको पार्ट टाइम बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। इस सीजन जो तीन मैच इन्होंने खेले हैं उसमें 39 इन्होंने रन भी बना रखे हैं और विकेट इनको नहीं मिली है। लेकिन इन तीन मैचेस में ना जो इन्होंने पहला मैच खेला था उसमें इनसे दो ओवर की बॉलिंग करवाई गई थी, तो हो सकता है इस मैच में ए ट्राइब को बॉलिंग मिल जाए। मैं कंफर्म नहीं बोलूंगा, लेकिन बैट्समैन अच्छे हैं, अपनी स्मॉल लीग की टीम में ए ट्राइब को जरूर लेके चलिएगा। बात करते हैं बैटिंग सेक्शन के बारे में। सबसे पहले है चार्ल्स परहेड, जो कि टीम के लिए आपको दूसरे डाउन पे बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे। इसी के साथ साथ दो ओवर की बॉलिंग हर मैच में डालते हुए दिख जाएंगे। जो तीन मैच इस सीजन के अंदर चार्ल्स परहेड ने खेले हैं, जहां पे इन्होंने साठ रन भी बना रखे हैं और एक विकेट ले रखी है। बहुत ही अच्छे ऑलराउंडर हैं। पहले का अगर आप रिकॉर्ड देखोगे तो दो सौ सत्ताईस मैचेस का इनके पास एक्सपीरियंस है, जहां पे चार हज़ार नौ सौ सात इन्होंने रन बना रखे हैं और एक सौ इक्यानवे इन्होंने विकेट ले रखी है। तो ये चार्ल्स परहेड का पहले का रिकॉर्ड है। बहुत तगड़े प्लेयर हैं, अपनी स्मॉल लीग की टीम में जरूर लीजिएगा। जुल्फिकार शाह ने लास्ट वाले मैच में अच्छी परफॉर्मेंस दी थी, मतलब MAL टीम ने जो इस मैच से पहले अपना मैच खेला था उसमें अच्छी परफॉर्मेंस रही थी, बिल्कुल अपनी टीम में प्रेफर कर सकते हैं, लेकिन मेरी टीम में फिलहाल इनके लिए जगह नहीं बन रही है। कैमरन गिब की अगर बात करता हूं तो छठे डाउन पे बैटिंग करने आते हैं, इसी वजह से आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं बनेंगे। सैमी अली की बात करता हूं तो MAL टीम के लिए छठे डाउन पे बैटिंग करते हैं, तो इनको भी ट्राई नहीं करेंगे। कैमरन ग्रीनशील्ड की बात करता हूं तो लास्ट वाले मैच में बैटिंग भी करी, इवन दो ओवर की बॉलिंग करी। एक मैच अभी इनका जो लाइव चल रहा है ना उसमें मैं देख रहा हूं इन्होंने जो अपना पहला ओवर इस सीजन डाला ना उसमें सिर्फ एक रन देके इनके नाम आपको दो विकेट देखने को मिल जाएगी। मतलब कैमरन ग्रीनशील्ड बहुत ही बेहतरीन ऑलराउंडर है। और अगर आप इसका पहले का रिकॉर्ड देखोगे ना तो इसने ECS के अंदर चौदह टी टेन के मैच में चार सौ अस्सी रन बना के आठ विकेट ले रखी है। ये इसका ECS का रिकॉर्ड हो गया। ECN के अंदर चौदह टी टेन के मैच में एक सौ बाईस रन बना के सोलह विकेट इसने ले रखी है। तो कैमरन ग्रीनशील्ड बहुत अच्छा ऑलराउंडर है। ऐसा नहीं है कि इसको सिर्फ ऐसे ही बॉलिंग करवाई गई, ये प्रॉपर बॉलर है, इवन ये कहूंगा प्रॉपर ऑलराउंडर है, तो इसको अपनी स्मॉल लीग की टीम में कैप्टन आप लोग जरूर बना के रखिएगा। आमिर जेब को लास्ट वाला मैच टीम ने नहीं खिलाया था और अभी तक ऐसी कोई न्यूज़ निकल के नहीं आई है कि जिसकी में ये पता चले कि आमिर जेब इस मैच में खेलेंगे या फिर नहीं खेलेंगे। खेलते हैं तो बिल्कुल अपनी टीम में प्रेफर करेंगे, नहीं खेलेंगे तो आपको इनको छोड़ देना है। मियान शाहिद को इस मैच में मैं अगेन पिक करूंगा। देखो यार मियान शाहिद ना टॉप लेवल का प्लेयर है, भले ही इस सीजन इसकी परफॉर्मेंस बिल्कुल डाउन रही हो, दो मैच इस सीजन खिलाए गए हैं जहां पे दो रन इन्होंने बनाए हैं, लेकिन अगर आप इसका पहले का रिकॉर्ड देखोगे ना ECS के अंदर पंद्रह टी टेन के मैच में एक सौ अस्सी रन इसने बना रखे हैं। ECN के अंदर चौदह टी टेन के मैच में दो सौ पैंतालीस रन बना के बारह विकेट इसने ले रखी है। तो मियान शाहिद बहुत अच्छा ऑलराउंडर है, इवन ये कहूँगा बहुत अच्छा बैट्समैन है, तो लेके ज़रूर चलिएगा। अगर यहाँ पे ए जेब खेलते हैं तो डायरेक्टली शाहिद को छोड़ के जेब को अपनी टीम में पिक कर लीजिएगा। जे स्मिथ को अपनी टीम में नहीं लेंगे, चौथे डाउन पे बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे। जैक ट्राइब के बारे में मैंने आपको बताया था, बेहतरीन ऑलराउंडर हैं, दो मैच में इस सीजन भले ही उनतीस रन इन्होंने बनाए हो, लेकिन अगर आप इनका पहले का रिकॉर्ड देखोगे 194 मैचेस का इनके पास एक्सपीरियंस है, जहां पे चार हज़ार चार सौ पिचासी इन्होंने रन बना रखे हैं और एक सौ ग्यारह इन्होंने विकेट ले रखे हैं। तो ट्राइब बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, इवन यहाँ पे चार्ल्स परहेड बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं। तो इन बड़े बड़े प्लेयरों पे ना सबसे पहले आपको नज़र अपनी बना के रखनी है। जूलियस स्विमर की बात करता हूँ, इस सीजन बिल्कुल ही आउट ऑफ फॉर्म रहे हैं, तीन मैच में मात्र बासठ रन बनाए हैं और पार्ट टाइम बॉलिंग भी करी है। लेकिन पहले का अगर मैं आपको रिकॉर्ड बताऊँ ना तो स्विमर का आपको डिसेंट सा देखने को मिलेगा, कोई इतने एक्सपीरियंस वाले खिलाड़ी नहीं है, लेकिन जब चलते हैं ना तो अकेले दम पे पूरी टीम को जिता सकते हैं, तो लेके ज़रूर चलिएगा, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन मत बनाइएगा। आमिर इकरम की बात करूँ, तीसरे डाउन पे बैटिंग कर रहे हैं, तीन मैच में इस सीजन मात्र इन्होंने 24 रन बनाए हैं। पहले का रिकॉर्ड ना एक रन का इतना अच्छा नहीं है, इसी वजह से इनको नहीं लेंगे। मोहम्मद नाविद की बात करता हूं, एक मैच में मात्र आपको तीन रन इनके नाम देखने को मिल जाएंगे, तो इनको नहीं लेंगे। विल परहेड की बात करता हूं, दो मैच में आपको एक विकेट इनके नाम देखने को मिल जाएगी। ठीक ठाक से खिलाड़ी हैं, ग्रैंड लीग की टीम में ले सकते हैं, स्मॉल लीग में लेने की जरूरत नहीं है। एम आजिम अनवर की बात करता हूं, तीन मैचेस में चार ओवर की बॉलिंग करवाई गई है और यहां पे ठीक ठाक सी परफॉर्मेंस इन्होंने दी है। अगर आप देखोगे तो विकेट इनको एक भी मैच में नहीं मिली है, लेकिन ऐसे प्लेयर हैं कि चल गए तो ठीक है, वरना तो कोई बात ही नहीं है। जे ड्यू ग्रीची की बात करूं, इनको नहीं लेंगे। बेन कायमैन को अपनी टीम में नहीं लेंगे। शायद माइजिम यार इस मैच में मेरे गेम चेंजर प्लेयर रहेंगे। पहले मैं आपको बता दूं कि इनको मैं ले क्यों रहा हूं। सबसे पहले रीजन, ईसीएस के अंदर ना पंद्रह मैच में 194 रन बना के इनके नाम आपको सात विकेट देखने को मिल जाएगी। वहीं ईसीएन की बात करूं तो वहां पे चौदह मैच में इस बंदे ने 116 रन बना के सात विकेट ली है। तो माइजम का ना पहले का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, इसी वजह से इसको ले रहा हूं। वेरकविक फ्रिथ की बात करूं तो दो मैच में सत्ताईस रन बनाए हैं, इतने कोई खास बैट्समैन नहीं है, इवन ऑलराउंडर सेक्शन में दिया हुआ है, लेकिन बॉलिंग इतनी ज़्यादा आपको करते हुए नहीं दिखेंगे। आर पलमर की बात करता हूं, देखो ऐसे प्लेयर हैं जो कि मिडल ऑर्डर में ना फार्मर्स टीम के लिए बैटिंग भी कर लेते हैं, इसी के साथ साथ दो ओवर की बॉलिंग कर लेते हैं। एक या आप ये कह सकते हैं कि बहुत अच्छे बॉलिंग ऑलराउंडर हैं, तो इनको लेके चलेंगे। उसके बाद यहाँ पे असद महमूद को टीम नहीं खिला रही है, इनको ट्राई नहीं करेंगे। मोहम्मद अदनान गोंडल को इस मैच में मैं एज अ डिफरेंशियल प्लेयर लेके चलूंगा। रीजन आपको बता दूं कि इनको मैं क्यों ले रहा हूं। सबसे पहला रीजन, हर मैच में ये बंदा दो ओवर की बॉलिंग कर रहा है। पहले का अगर आप इसका रिकॉर्ड देखोगे, ईसीएस के अंदर छह मैच इसने 2021 में खेले थे, जहां पे पांच विकेट ये बंदा लेके गया था। ईसीएन की बात करूं तो वहां पे 12 मैच में इसने 136 रन बना के 11 विकेट ले रखी है। तो अदनान गोंडल बहुत अच्छा प्लेयर है। रिसेंट फॉर्म से यहाँ पे मैं कहूँगा थोड़ा सा खराब है, लेकिन ऐसा प्लेयर है जो कि अकेले दम पे मैच जिता सकता है। तो गोंडल को एज अ डिफरेंशियल प्लेयर आप कह लें या फिर एज अ रिस्की प्लेयर मैं लेके चल रहा हूं। उसके बाद यहाँ पे नजम शहजाद दूसरे डाउन पे बैटिंग के साथ यहाँ पे दो ओवर की बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। तीन मैच में 61 रन बना के एक विकेट यहाँ पे नजम शहजाद ने ले रखी है, तो इनको लेके चलेंगे।
जॉर्ज रिचर्डसन की बात करूँ, तीन मैच में एक विकेट इनके नाम आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक ठाक से खिलाड़ी हैं, ग्रैंड लीग में लेके चलिएगा। जोएल रिचर्डसन की बात करूँ, दो मैच में चार विकेट यहाँ पे लेके गए हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं और इस मैच में कंफर्म है कि ये आपको खेलते हुए दिखेंगे, तो इनको लेके चलिएगा। उसके बाद यहाँ पे पी कैंप की बात करता हूं तो इनको आपको अपनी स्मॉल लीग की टीम में ट्राई नहीं करना है। तो हर एक प्लेयर के बारे में मैंने आपको समझा दिया है। अब इन सभी प्लेयरों के रिकॉर्ड यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूं। तो दोस्तों अब आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देख सकते हो। ये विकेट कीपिंग सेक्शन के चार प्लेयरों का रिकॉर्ड आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे आपको बैटिंग सेक्शन के प्लेयरों का रिकॉर्ड मिल जाएगा, बॉलिंग सेक्शन के प्लेयरों का रिकॉर्ड मिल जाएगा और ऑलराउंडर सेक्शन के प्लेयरों का रिकॉर्ड मिल जाएगा। इन रिकॉर्ड्स का ना आप लोग स्क्रीनशॉट लेके रखिएगा। ये जितने भी रिकॉर्ड्स मैंने आप लोगों के लिए लिखे हैं ना, ये आपको बाद में ग्रैंड लीग की टीम बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प कर देंगे। दोस्तों अब यहाँ पे मैं आपको अपनी स्मॉल लीग की फाइनल टीम दिखा देता हूँ। ये मेरी टीम बनती है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करूँ तो ग्रीन शील्ड को मैं कैप्टन बना के चलूंगा। ओपनिंग के साथ आपको दो ओवर की बॉलिंग दे रहे हैं, जैसी परफॉर्मेंस लास्ट वाले मैच में दी है उसके बाद आपका ओपोनेंट भी ग्रीन शील्ड को ही कैप्टन लाएगा। वाइस कैप्टन यहाँ पे मैं एन शहजाद को बना रहा हूँ। इनके अलावा यहाँ पे चार्ल्स परहेड भी एक बहुत अच्छे ऑप्शन रहेंगे वाइस कैप्टनसी के, लेकिन अगर आप सेफ खेलना चाहें तो शहजाद को बनाएं, अगर आप रिस्क लेना चाहें तो यहाँ पे चार्ल्स परहेड को बनाएं। तो I hope आपको यहाँ पे वीडियो समझ में आई होगी, वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को लगता है वीडियो थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव थी तो वीडियो को लाइक करिएगा। टेलीग्राम से आप लोग अभी तक नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम से भी जुड़ जाइएगा। चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you so much.